हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel knowledge and education adda में। आज के इस वीडियो में दोस्तों हम बात करेंगे digestive system के Part-2 में। तो जैसा कि आपने Part-1 में देखा है, हमने आपको क्या-क्या चीज़ें पढ़ाई, आपको बोलस फूड के बारे में बताया, काइम फूड के बारे में बताया, digestive system की समरी बताई और साथ ही आपने स्टमक के बारे में भी डिस्कस किया। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम आज बात करेंगे digestive system के आगे, आगे के पार्ट्स के बारे में, जिसमें जो हमारा खाना है वो किस टाइप से डाइजेस्ट हो रहा है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं यहाँ पर फ्रेंड्स लीवर, यानी जिसे हम यकृत कहते हैं। एक आपको बहुत ही मेन पॉइंट यहाँ पे पता चल रही है कि जो यकृत होती है यह मनुष्य के शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि होती है, यानी ह्यूमंस की सबसे बड़ी ग्लैंड्स की बात करें तो क्या होता है, वो लीवर होता है। और इसका वेट लगभग 1.5 यानी 1.5 केजी का होता है। और लीवर का जो आप देख रहे हैं स्ट्रक्चर कुछ इस टाइप का है। यहाँ पर आपको एक थैली के जैसे संरचना मिलेगी और ये जो थैली नुमा आकृति होती है दोस्तों, इसको हम गॉल ब्लैडर यानी पित्ताशय कहते हैं। और जो यह हमारा लीवर होता है, लीवर में ही हमारे बाइल जूस बनते हैं और बाइल जूस को स्टोर किया जाता है हमारे गॉल ब्लैडर में। अक्सर ये कंफ्यूजन लोगों को होता है कि जो गॉल ब्लैडर है इसमें हमारा बाइल जूस बनता है, लेकिन ऐसा नहीं है। बाइल जूस यानी पित्त रस जो होता है वो बनता है हमारे यकृत में, लेकिन स्टोर होता है वो पित्ताशय में। तो ये है हमारा कॉन्सेप्ट कि जो बाइल जूस है वो बनता कहाँ है, वो बनता है लीवर में और स्टोर होता है गॉल ब्लैडर में, और गॉल ब्लैडर्स के थ्रू ही जाता है हमारे डेड्यूनम में, जो कि हमारे digestive system के लिए हेल्पफुल होता है। यह बाइल जूस यानी यकृत जो होता है ये पित्तरस का स्रावण एक्सक्रीशन करता है। बाइल जूस गॉल ब्लैडर में स्टोर रहता है। यह यही गॉल ब्लैडर बाइल जूस को स्मॉल इंटेस्टाइन के डेड्यूनम में पहुंचाता है, जैसा कि मैंने आपको बताया। यहाँ पर फ्रेंड्स हम बात करते हैं फंक्शन ऑफ लीवर की। फंक्शन ऑफ लीवर में हम देखते हैं लीवर के क्या-क्या काम होते हैं। ये कि ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, तो आप ध्यान से इसको देखिएगा। यहाँ पर क्या होता है, ये जो लीवर है ये बाइल जूस को निकालता है, जो कि स्टमक के फूड को जो अभी तक क्या है एसिडिक है उसे बेसिक बनाता है, यानी क्षारीय बनाता है। आपने अभी देखा दोस्तों स्टमक में क्या निकलता है, एच सी एल, और एच सी एल जो है वो हमारे भोजन को बना देता है अम्लीय। और ऐसा होता क्यों है, क्योंकि एच सी एल में जो होते हैं स्रावण, किसका एक्सक्रीशन होता है, पेप्सिन और रेनिन का, जिसका मैंने Trick भी आपको बताया है, पेरे पेट, यानी पेप्सिन और रेनिन पेट से निकलता है। और ये दोनों जो एंजाइम्स हैं ये तभी वर्क करते हैं कि जब हमारा जो फूड होगा वो एसिडिक होगा। ये दोनों एंजाइम कहते हैं कि हम वर्क नहीं करेंगे अगर जब तक खाना एसिडिक फॉर्म में नहीं होगा। तो एसिडिक फॉर्म में कन्वर्ट करता है एच सी एल, देन ये दोनों जो फ़ंक्शन होते हैं, वो एंजाइम्स होते हैं, वो काम करते हैं। फिर उसके बाद जो इस फ़ूड को जब एसिडिक है, अब हमारा ये एसिडिक फ़ूड बन जाता है बेसिक यानी क्षारीय। किसकी वजह से? बाइल जूस की वजह से। और बाइल जूस भोजन के साथ जो है यहाँ पर क्या जितने भी बैक्टीरियाज होते हैं उन्हें नष्ट कर देता है। तो और यानी जितने भी बैक्टीरियाज वगैरह आते हैं फ़ूड के साथ, अभी तो हमारे माउथ में भी क्या था, वहाँ पे भी उसका मतलब कि वहाँ पर जो था माउथ में पाया जाता है एमाइल एमाइलेज तो उससे भी हमारा जो बैक्टीरिया है वो नष्ट हुआ और देन जो थोड़े बहुत बचे हुए बैक्टीरियाज हैं वो हमारे बाइल जूस में आ, क्या होते हैं वो नष्ट हो जाते हैं। देन लीवर से बाइल सॉल्ट यानी कि पित्त लवण भी निकलता है जो फैट के बड़े बड़े टुकड़े को इमल्सीफाइड द्वारा इमल्सिफिकेशन द्वारा तोड़ता है। फ्रेंड्स यहाँ पर आपने जैसे देखा कि जो हमारा लीवर होता है वो बाइल जूस का एक्सक्रीशन करता है देन बाइल सॉल्ट का भी एक्सक्रीशन करता है। बाइल सॉल्ट का जो काम होता है वो जो हमारा फैट जो हमने लिया है वो क्या है, बहुत ही बड़े बड़े फॉर्म में, बहुत बड़े बड़े टुकड़ों में है। अब उन्हें क्या करना है, उन्हें छोटे फॉर्म में कन्वर्ट करना है, इमल्सिफिकेशन करना है। तो उस इमल्सिफिकेशन उस जो उस सॉल्ट में बाइल सॉल्ट क्या करता है, फैट के बड़े टुकड़ों को जब वो तोड़ता है तो इस प्रोसेस को हम कहते हैं इमल्सिफिकेशन। तो इमल्सिफिकेशन प्रोसेस के थ्रू जो हमारा फैट है वो बाइल सॉल्ट के द्वारा छोटे छोटे टुकड़ों में टूटता है, जिसका हमारा डाइजेशन होगा अभी स्मॉल इंटेस्टाइन में। क्योंकि अभी आपको पता है दोस्तों हमारा अभी बचा हुआ है क्या क्या चीज़ें, अभी हमारा थर्टी परसेंट कार्बोहाइड्रेट का डाइजेशन होना बाकी है, नाइन्टी परसेंट हमारा अभी प्रोटीन डाइजेशन होना बाकी है, इसके अलावा हमारा अभी हंड्रेड परसेंट फैट बचा हुआ है डाइजेशन के लिए और सिर्फ केवल मिल्क का ही डाइजेशन हुआ है स्टमक में। तो अब यहीं पर क्या है कि ये इमल्सिफिकेशन हुआ, देन ये जो लीवर होता है ये ब्लड का भी निर्माण करने में सहायता करता है। यहाँ पर मैं आपको बहुत एक इंपॉर्टेंट बात के बारे में बताने जा रही हूँ, तो आप ध्यान से सुनिएगा। दोस्तों ये जो आरबीसी है इसका क्या होता है, आरबीसी 120 दिन होने पर ये प्लीहा होता है हमारे बॉडी में, उसमें एक्सपायर होती है। लेकिन अगर 120 दिन से पहले आरबीसी एक्सपायर हो रही है लीवर में तो क्या होता है, अगर हमारी आरबीसी 120 दिन से पहले लीवर में एक्सपायर हो गई तो लीवर में आरबीसी एक्सपायर होने पर बिलीरुबिन और बिलवर्डिन की मात्रा बढ़ जाती है, जिसके कारण ह्यूमन बॉडी में पीलिया हो जाता है। यहाँ पर आपको बहुत इंपॉर्टेंट बात पता चल रही है, ये जो बिलीरुबिन और बिलवर्डिन होती है यही रिस्पॉन्सिबल होते हैं। अगर इसकी मात्रा हमारी बॉडी में बढ़ गई तो हमें क्या होगा, पीलिया हो जाएगा, ह्यूमन बॉडी में पीलिया हो जाता है। यानी कि जो लीवर है अगर आरबीसी इसमें एक्सपायर होगा तब ऐसा होता है। जनरली आरबीसी जो होती है वो उनको जो है वो प्लीहा में ही मरती है। तो यहाँ पर आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट पता चला।
तो यहाँ पर क्या है कि वो पीलिया हो जाता है इंसान को। तो देन यहाँ पर दोस्तों क्या होता है, अब हम बात करते हैं पैनक्रियाज की, जिसे हम अग्न्याशय कहते हैं। आपने देखा कि मानव शरीर का दूसरी सबसे बड़ी जो ग्रंथि है वो क्या होती है, अग्न्याशय होती है। और मनुष्य की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी होती है, यकृत यानी लीवर होती है। तो ये भी आपको बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट पता चल रही है, आप इसे ध्यान से देख लीजिए और समझ लीजिए। फ्रेंड्स जो पेनक्रियाज होता है उसका स्ट्रक्चर लाइक ए लीव्स यानी पत्ती के जैसा होता है। आपको मैं यहाँ पे बहुत ही ज़रूरी बात बताने जा रही हूँ, आप बहुत ही ध्यान से सुनिएगा। पेनक्रियाज जो होते हैं दोस्तों, पेनक्रियाज से दो चीज़ें निकलती हैं। एक तो होता है ये दो चीज़ों का एक्सक्रीशन करता है, एक करता है ये एंडोक्राइन से, देन दूसरा करता है एक्सोक्राइन से, यानी एक अंतःस्रावी और बहिस्रावी, जिसको हमने अभी प्रीवियस वीडियो में देखा था। Endocrine means no pipe, endo means no pipe और एक्सो मीन्स विथ पाइप। तो एंडोक्राइन में क्या होता है, जो नो पाइप यानी कि कोई भी पाइप फ्लो होने के लिए इसमें ज़रूरी नहीं होती है। इसमें क्या होता है, यहाँ से जो भी एक्सक्रीशन होता है वो ब्लड में जाता है और इसमें क्या होती है, लैंगरहैंस की द्वीपिकाएँ पाई जाती हैं, जिनकी खोज लैंगरहैंस नाम के एक साइंटिस्ट ने 1869 में की थी। फ्रेंड्स ये होता क्या है, लैंगरहैंस की द्वीपिकाएं, ये समझिए, इसमें जो है वो सेल्स का एक्सक्रीशन होता है, जो कि alpha cell, beta cell, delta cell और पीपी और एफ सेल उसमें से एक्सक्रीट होता है। फ्रेंड्स ये जो alpha cell, beta cell, delta cell और पीपी और एफ सेल होते हैं, ये डाइजेशन में तो हेल्पफुल नहीं है, बट ये ह्यूमन बॉडी में क्या है, पेनक्रियाज से निकलता है लैंगरहैंस की द्वीपिकाओं से। तो आपको ये समझना बहुत ही ज़रूरी है। और साथ ही ये अल्फा सेल जो है वो ट्वेंटी परसेंट निकलता है, beta cell seventy percent, delta cell five percent and PP और एफ सेल जो है वो भी फाइव परसेंट ही एक्सक्रीट होता है। आप जो यहाँ देख रहे हैं अल्फा, बीटा और डेल्टा, ये तीनों सेल्स जो होते हैं, यहाँ पर क्या होता है फ्रेंड्स, जो भी चीज़ें निकलती हैं वो हमारे हार्मोन्स के फॉर्म में निकलती है, जबकि ये जो हमारा पीपी और एफ सेल होता है, यहाँ पर जो होता है वो एंजाइम का एक्सक्रीशन होता है। तो ये आपको बहुत इंपॉर्टेंट समझने लायक बात है कि यहाँ ये जो है वो एंजाइम का एक्सक्रीशन करते हैं, देन ये तीनों जो है वो हार्मोन्स का करते हैं। अब हम समझते हैं अल्फा और बीटा सेल के बारे में। अल्फा क्या सेल होती है, इनसे जो एक्सक्रीशन होता है वो ग्लूकेगॉन का होता है। कौन से हार्मोन्स का? ग्लूकेगॉन। ग्लूकेगॉन हार्मोन्स करते क्या हैं, ये हार्मोन्स ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में चेंज करते हैं। किसको? ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में चेंज करते हैं। फ्रेंड्स ह्यूमन बॉडी में जो ग्लूकोज होता है ना, वो हमारा ग्लाइकोजन के फॉर्म में स्टोर रहता है और उसको स्टोर करने के लिए हार्मोन्स है कौन? इंसुलिन। इंसुलिन जो है ये ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में स्टोर करने के लिए कहता है। तो ये दोनों एक दूसरे के अपोजिट है। ह्यूमन बॉडी में इंसुलिन ही रिस्पॉन्सिबल होता है डायबिटीज़ के लिए, क्योंकि जब हमारे बॉडी में क्या होती है, इंसुलिन की कमी होती है तो ग्लूकोज का ग्लाइकोजन में कन्वर्जन नहीं होता है और बॉडी में ग्लूकोज की मात्रा बढ़ती जाती है, जिसकी वजह से डायबिटीज़ क्या होता है, बढ़ता जाता है।
और इसको मेंटेन रखने के लिए ग्लूकेगॉन जो है वो बहुत ही रिस्पॉन्सिबल है। ग्लूकेगॉन जो क्या करता है, इस ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में कन्वर्ट करके यकृत यानी लीवर में स्टोर करके रखे रहता है। तो ये काम होता है ग्लूकेगॉन और इंसुलिन का, जो कि स्क्रीट होता है कहाँ से, अल्फा सेल्स और बीटा सेल्स से। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि अल्फा, बीटा और डेल्टा सेल्स जो हैं वो हार्मोन्स का एक्सक्रीशन करते हैं, जबकि ये एंजाइम्स का। अब हम यहाँ पर देखते हैं कि डाइजेशन की बात। तो डाइजेशन के लिए जो हमारा पेनक्रियाज है वो एक्सोक्राइन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, यानी बहिस्रावी ग्रंथि से। यहाँ से क्या होता है कि एक्सोक्राइन ग्लैंड से डेड्यूनम में तीन चीज़ें जाती हैं और ये तीन चीज़ें क्या होती हैं अभी हम देखते हैं। यहीं से पेनक्रियाटिक जूस, जिसे हम अग्न्याशयी रस बोलते हैं, स्रावित होता है। यही जो पेनक्रियाटिक जूस है वो डेड्यूनम में जाता है। तो पेनक्रियाटिक जूस होते कौन कौन से हैं आप ये देख लीजिए। पेनक्रियाटिक जूस जो होते हैं फ्रेंड्स वो एमाइलेज, लाइपेज और ट्रिप्सिन होता है। और जिस इस पेनक्रियाटिक जूस का जो पीएच है वो 7.5 होता है। फ्रेंड्स ये तीनों जो एमाइलेज, लाइपेज और ट्रिप्सिन है दैट इज़ एंजाइम्स. ये क्या है हमारे एंजाइम्स है, क्योंकि आपको पता है ह्यूमन बॉडी के डाइजेशन में जो रिस्पॉन्सिबल होते हैं मेनली वो एंजाइम्स होते हैं। अब ये जो एंजाइम्स है दोस्तों ये कहाँ से निकला, अग्न्याशय से। तो चलिए हम इसे ट्रिक से याद कर लेते हैं। इसका ट्रिक है ए माँ लाई ट्री आग से, यानी कि मम्मी है उन्होंने क्या किया, आग से अच्छी सी ट्री, यानी कि आप इसको टी मान सकते हैं, चाय बना करके लेके आई हैं। ए माँ लाई ट्री आग से, यानी कि माँ जो है वो आग से बना करके ट्री यानी टी लेकर आई हैं, चाय लेकर आई हैं। तो आप इसको समझिए, ए माँ से हो गया एमाइलेज, लाई से हो गया लाइपेज, ट्री से हो गया ट्रिप्सिन। ये कहाँ से एक्सक्रीट होता है, आग से यानी अग्न्याशय से। तो एमाइलेज, लाइपेज, ट्रिप्सिन ये तीनों का एक्सक्रीशन कहाँ से होता है दोस्तों, अग्न्याशय से होता है। और यही जो होती है इन तीनों एंजाइम्स को ही हम कहते हैं, ये जाता कहाँ है, डेड्यूनम से स्मॉल इंटेस्टाइन में। तो अब हम पढ़ते हैं स्मॉल इंटेस्टाइन को। स्मॉल इंटेस्टाइन में जो है वो लगभग सबसे ज़्यादा डाइजेशन जो होता है ह्यूमन बॉडी में वो स्मॉल इंटेस्टाइन में ही होता है, क्योंकि स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर जो है वो विलीज नाम के आ, मतलब एक विलीज इसमें पाई जाती हैं जो कि क्या करती है, बहुत ज़्यादा अवशोषण का काम करती हैं। हम यहाँ पर देखते हैं दोस्तों एमाइलेज, लाइपेज और ट्रिप्सिन के काम को। तो चलिए देखते हैं, एमाइलेज जो है वो कार्बोहाइड्रेट का डाइजेशन करता है, ट्रिप्सिन जो है वो प्रोटीन का डाइजेशन करता है और लाइपेज जो है वो फैट्स का डाइजेशन करता है। ट्रिप्सिन को आप कह सकते हैं कि ये पेप्सिन का ही भाई है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि ट्रिप्सिन क्या करता है, वो भी प्रोटीन का डाइजेशन करता है। पेप्सिन भी आपने देखा है स्टमक में, वो भी क्या करता है, प्रोटीन का डाइजेशन करता है। दोस्तों यहाँ पर क्या है कि थर्टी परसेंट कार्बोहाइड्रेट हमारा बचा हुआ है, जिसे क्या करता है, एमाइलेज जो है वो ब्रेक कर देता है और डाइजेस्ट कर देता है ग्लूकोज में। और यहाँ हमारा जो नाइन्टी परसेंट प्रोटीन अभी बचा हुआ है उसे हमारा जो ट्रिप्सिन है वो कन्वर्ट कर देता है किसमें, एमिनो एसिड में। और हमारा जो हंड्रेड परसेंट फैट अभी बचा हुआ है उसे कन्वर्ट करता है लाइपेज ग्लिसरॉल और फैटी एसिड में, यानी कि वसी अम्ल प्लस ग्लिसरॉल में। दोस्तों स्मॉल इंटेस्टाइन के स्ट्रक्चर की अगर हम बात करें तो इसमें क्या होते हैं, स्मॉल इंटेस्टाइन के तीन भाग होते हैं, डेड्यूनम, जेजुनम और इलियम। डेड्यूनम, जेजुनम और इलियम। आप जो देख रहे हैं सबसे ऊपर वाला पोर्शन जो कि यहाँ पर देख रहे हैं आप, ये गॉल ब्लैडर से आ रहा है, देन यहाँ जो है पैनक्रियाटिक जूस आ रहा है, ये दोनों आते हैं कहाँ पे, डेड्यूनम में दोस्तों। तो डेड्यूनम जो है वो स्मॉल इंटेस्टाइन का सबसे पहला भाग होता है जो कि कनेक्ट रहता है किससे, पैनक्रियाज से और गॉल ब्लैडर से, जो कि आते हैं स्मॉल इंटेस्टाइन में। तो ये डेड्यूनम है, देन इसके बीच का पोर्शन होता है जेजुनम, और इलियम वह भाग होता है जो कि कनेक्ट होता है लार्ज इंटेस्टाइन से। तो डेड्यूनम सबसे ऊपरी भाग है जिसमें पैनक्रियाटिक जूस और बाइल जूस क्या करता है, एंटर करता है। दोस्तों बाइल जूस क्या करता है, अब बाइल जूस फूड को क्षारीय बनाता है, यानी कि बेसिक फॉर्म में बनाता है। आपने देखा कि स्टमक का जो फूड था वो एसिडिक था, लेकिन उस फूड को अब हम बनाएंगे बेसिक फॉर्म में, जो कि करता कौन है, बाइल जूस करता है। तब बाइल जूस कर बनाता है उसको बेसिक, तभी पेनक्रियाज से ये तीनों जो भी एंजाइम्स का एक्सक्रीशन होता है वो कार्य करते हैं। फ्रेंड्स जो पेनक्रियाटिक जो भी एंजाइम्स होते हैं ये क्या बोलते हैं कि हम तभी काम करेंगे जब हमारा इस जब हमारा क्या फूड होगा वो हमारा किस फॉर्म में होना चाहिए, बेसिक फॉर्म में होना चाहिए। हम तभी काम करेंगे, अदरवाइज़ हम काम नहीं करेंगे। तो हमारा फूड अब पहले बनेगा बाइल जूस के थ्रू बेसिक फॉर्म में, तब हमारे जो तीनों निकले हैं एमा लाइट्री, एमाइलेज, लाइपेज, ट्रिप्सिन, वो तीनों क्या करेंगे, वर्क करेंगे। तो अब स्मॉल इंटेस्टाइन यानी छोटी आंत में भोजन का पाचन पूर्ण हो जाता है और विलीज के द्वारा क्या होता है, अवशोषण होता है। दोस्तों हम यहाँ थोड़ा विलीज को समझते हैं। ये आपका मान के चलिए स्मॉल इंटेस्टाइन का हिस्सा है, ठीक है दोस्तों। ये जो स्मॉल इंटेस्टाइन होते हैं, जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं स्मॉल इंटेस्टाइन, इस स्मॉल इंटेस्टाइन में क्या है, जैसे कि क्या होता है दोस्तों, ऐसे होता है ना, ये कुछ इस टाइप से होता है। देन ये पोर्शन जो आप देख रहे हैं, इसी का मैंने आपको इस हिस्से, किसी एक हिस्से को मान के लेके चलिए कि इसका अंदरूनी हिस्सा वो कैसे बना है, वो मैंने आपको दिखाया है। तो आप यहाँ पर क्या देख रहे हैं कि जो ये हमारा विलीज होते हैं, इसका स्ट्रक्चर लाइक ऐसे होता है, जैसे फिस्ट के जैसा। आप जैसे देख रहे हैं ना दोस्तों कि जैसे मान लीजिए हमारी हाथ है, अगर हमारा हाथ ऐसे बंद है तो ये जो स्पेस है बीच में, इनके स्पेस में भी क्या होगा, अगर स्पेस उस इस टाइप का होगा तो भोजन जो है वो यहाँ भी आके फंसेगा, यहाँ भी फंसेगा। और अगर वो कुछ इस टाइप का स्ट्रेट होता तो जो भी फूड है वो आता और ऐसे निकल के चला जाता। तो ऐसा क्या होता है स्मॉल इंटेस्टाइन में, क्या जादू थोड़ी है कि इस भोजन का क्या हो जा रहा है, अवशोषण हो रहा है। अवशोषण कैसे होता है, ये विलीज के कारण होता है, क्योंकि ये विलीज क्या करते हैं, यहाँ भी जो है वो कॉन्ट्रैक्शन और एक्सपेंड, मतलब कि फैलते और सिकुड़ते हैं, और जैसे ही भोजन आता है तो ये सिकुड़ जाते हैं और फिर यहाँ पर खाने को निचोड़ देते हैं, और उसमें से जितने भी एंजाइम्स हमारे वर्क कर रहे हैं और फूड जो बन रहा है हमारा लास्ट में, जैसे ग्लूकोज बना, एमिनो एसिड बना और ग्लिसरॉल्स बना, फैटी एसिड वगैरह जो भी बना, वो क्या करते हैं, उसको अवशोषित कर लेते हैं। तो यहाँ पर जो विलीज का स्ट्रक्चर है वो ही रिस्पॉन्सिबल होते हैं किसके लिए, डाइजेशन के लिए, क्योंकि यही क्या करते हैं, जितने भी खाना हमारा बना है स्मॉल इंटेस्टाइन से, यहीं से अवशोषित हो रहा है। तो ये स्ट्रक्चर बहुत ही मेन रिस्पॉन्सिबल होते हैं। फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं लार्ज इंटेस्टाइन में, क्योंकि अब हमारा खाना जो है वो विलीज के कारण बहुत ज़्यादा पूरी तरह से अवशोषित हो चुका है, तो अब केवल हमारे खाने में कुछ भी नहीं बचा, सिर्फ केवल वहाँ पर थोड़ी बहुत ही सॉल्ट वगैरह लवण की मात्रा बची होगी और थोड़ा बहुत वहाँ पर जल बचा होगा, क्योंकि सारा वाटर तो हमारी बॉडी से निकलेगा नहीं। अगर सब निकल जाएगा तो बॉडी में वाटर की कमी हो जाएगी, तो हमें उसका भी अवशोषण करना है, जो कि काम करते हैं लार्ज इंटेस्टाइन। दोस्तों, लार्ज इंटेस्टाइन जो होते हैं इसके भी तीन भाग होते हैं, जैसे स्मॉल इंटेस्टाइन के थे कौन कौन से थे, डेड्यूनम, जेजुनम और इलियम, वैसे ही इसके भी होते हैं सीकम, कोलोन और रेक्टम। सीकम, सीकम वह पोर्शन होता है जो कि स्मॉल इंटेस्टाइन से कनेक्ट रहता है। दोस्तों, यहाँ पे क्या स्मॉल इंटेस्टाइन है, स्मॉल इंटेस्टाइन का लास्ट वाला पोर्शन इलियम जो कि कनेक्ट होता है किससे, लार्ज इंटेस्टाइन के सीकम से। तो सीकम कौन सा हिस्सा होता है जो स्मॉल लार्ज इंटेस्टाइन का फर्स्ट पार्ट होता है। देन इसके बीच का पोर्शन होता है कोलोन, और यहाँ का जो पोर्शन होता है जहाँ पर हमारे एक, जो भी वेस्ट मटेरियल्स कलेक्ट होते हैं दैट इज़ रेक्टम. और रेक्टम के बाद होता है एनस, और एनस के थ्रू ही हम अपने बॉडी से जितने भी अपचित भोजन होते हैं वो बाहर निकाल देते हैं। तो यहाँ भोजन का पाचन नहीं होता, बल्कि यहाँ भोजन के कुछ लवणों और जल का अवशोषण हो जाता है। शेष अपचित भोजन मल के रूप में मलाशय यानी एनस से समय-समय पर बाहर निकलता रहता है। दोस्तों, यहाँ पर आपने एक देखा है स्ट्रक्चर, ये जो आपको दिख रहा है ना, ये चीज़ दैट इज़ अपेंडिक्स. इसे हम क्या बोलते हैं दोस्तों, अपेंडिक्स बोलते हैं। आपने अक्सर सुना होगा लोगों को कहते हुए कि अपेंडिक्स होता है। ये होता क्या है आप इसको समझ लीजिए। अपेंडिक्स जो होता है ये ह्यूमन बॉडी का क्या है, एक अवशेषी अंग है, यानी इसका कोई इस समय अब कोई काम नहीं है। जब हम क्या थे, आदि मानव थे, या फिर जब हम क्या थे, लाइक अ मंकी थे, तब हम क्या करते थे, पत्तियां वगैरह खाते थे और वहाँ पर जो डाइजेशन होता था वो सिर्फ अपेंडिक्स के वजह से ही होता था। बट अब ह्यूमन बॉडी धीरे धीरे डेवलप होने लगी और ये अपेंडिक्स का जो काम होने लगा वो क्या हो गया, ख़त्म हो गया, और अब इस समय ये अवशोषण है, अवशेषी अंग है। कभी कभी यहाँ पर क्या होता है कि वाटर वगैरह स्टोर हो जाता है या फिर खाना फंस जाता है, तो इसकी वजह से क्या होता है, यहाँ पर सड़न हो जाती है, जिसे ऑपरेशन के थ्रू बाहर निकाल दिया जाता है और ह्यूमन बॉडी में कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो जितने भी हमारे जानवर वगैरह होते हैं जो हरी पत्तियां खाते हैं, जिनमें सेलुलोज का पाचन होता है, वो अपेंडिक्स के कारण होता है। तो फ्रेंड्स, ये था अपेंडिक्स के बारे में। तो ये था हमारा आज का वीडियो ह्यूमन digestive system में। आई होप आपको पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा, और अगर आपको कुछ समझ में नहीं आया है तो आप कमेंट बॉक्स के थ्रू मुझे बता सकते हैं, मैं आपके कॉन्सेप्ट को और भी क्लियर कर दूंगी। दोस्तों, तो ये था हमारा आज का वीडियो, आपको कैसा लगा आप ज़रूर बताइए, और हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you so much for watching.